Hello everyone, in this video we are going to learn about LED and LCD. तो हम लोग LED और LCD के बारे में देखेंगे। तो LED का फुल फॉर्म क्या होता है? लाइट इमिटिंग डायोड। ये क्या है आपका एक डायोड है, लाइट इमिटिंग डायोड। LCD का फुल फॉर्म क्या होता है? Liquid crystal display. Liquid crystal display. यहाँ जो डिस्प्ले होता है वो लिक्विड क्रिस्टल का होता है। अब हम लोग LED में देखते हैं, it consume more power. LED जो है ज़्यादा पावर को कंज्यूम करता है, 40 मिली वाट पर न्यूमरल। पर न्यूमरल ये कितना कंज्यूम करता है? 40 मिली वाट। वही आपका LCD में क्या है, it consume less power, 20 microwatt per segment. हम लोग क्या करते हैं, LCD को सेगमेंट में बांट देते हैं, तो एक सेगमेंट जो है 20 माइक्रोवाट आपका पावर को कंज्यूम करता है। The switching time on off is less than 1 nano second. जो आपका LED का स्विचिंग टाइम होता है, ऑन ऑफ करने का जो टाइमिंग होता है, वो आपका बहुत ही कम होता है, लेस देन 1 नैनो सेकेंड, एक नैनो सेकेंड से भी कम होता है। LCD में क्या होता है, the switching time is quite large. जो आपका LCD में स्विचिंग टाइम होता है, ऑन ऑफ टाइम होता है, वो आपका ज़्यादा होता है कंपेयर टू LED। नेक्स्ट है, LED are not suited for large area display. LED जो है, लाइट इमिटिंग डायोड जो है, वो आपको large area display means area का अगर एरिया अगर बढ़ जाएगा डिस्प्ले का, तो वहाँ पे ये सूटेबल नहीं है। LCD में क्या है, it is suitable for large area display. LCD क्या है आपका, लार्ज एरिया डिस्प्ले के लिए सूटेबल है, लार्ज एरिया के लिए सूटेबल है। नेक्स्ट क्या है आपका, LED में हम लोग देख रहे हैं, they have high cost. LED क्या होता है आपका, कॉस्टली होता है। LED क्या होता है, कॉस्टली होता है, ज़्यादा कॉस्ट होता है। LCD क्या है, they have low cost. LCD का कॉस्ट क्या होता है, कम होता है compare to LED। Next point है आपका LED में, it used on DC easily. आपका LED जो है, लाइट इमिटिंग डायोड जो है, वो DC पे, डायरेक्ट करंट पे आसानी से काम करता है। वही LCD में क्या है, its life span is quite small when used on DC. जब आप LCD को DC पे यूज करते हैं तो उसका लाइफ स्पान क्या होता है, कम हो जाता है, बहुत ही कम हो जाता है, मीन्स घट जाता है, तो वो आपका AC पे अच्छे से काम करता है।
नेक्स्ट है LED में LED is operated over a wide range of temperature से zero to seventy degree Celsius. LED जो है वो आपका wide range of temperature means ज़्यादा टेम्परेचर रेंज में काम करता है, जीरो से सत्तर डिग्री सेल्सियस तक। LCD में क्या है, it does not operate at wide range of temperature. LCD आपका वाइड रेंज ऑफ टेम्परेचर में काम नहीं करता है, ज़्यादा टेम्परेचर पे ये काम नहीं करता है। नेक्स्ट है आपका LED are miniature in size. Miniature means छोटा, स्मॉल। LED का साइज क्या होता है आपका, स्मॉल साइज होता है। वही LCD में क्या होता है, it is large in size. LCD का क्या होता है, लार्ज साइज होता है कंपेयर टू LED. तो ये आपका LCD और LED में डिफरेंस था। नेक्स्ट हम लोग एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को देखते हैं जो पूछा गया क्वेश्चन है। 2012 का क्वेश्चन पूछा गया क्वेश्चन है, classify different display system and compare LED and LCD. आपको डिफरेंट डिस्प्ले सिस्टम जो है उसको क्लासीफाई करना है और LED और LCD में कंपेयर करना है। ये 2012 का क्वेश्चन है। तो देखते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ डिस्प्ले। तो डिस्प्ले आपका बहुत टाइप का होता है, जैसे कि कैथोड रे ट्यूब सीआरटी का होता है, जो हम लोग देखते हैं, आप अपने लैब में देखते होंगे सीआरटी का हम लोग सीआरओ का यूज करते हैं ऑसिलोस्कोप को, वहाँ पे सीआरटी स्क्रीन रहता है। जो आप ऑसिलोस्कोप यूज करते हैं लेबोरेटरी में तो वहाँ पे सीआरटी का स्क्रीन रहता है। नेक्स्ट है आपका light emitting diode. Light emitting diode ये भी आपका डिस्प्ले सिस्टम है। नेक्स्ट है आपका liquid crystal display, liquid crystal display LCD. Next है आपका गैस डिस्चार्ज प्लाज्मा डिस्प्ले, जिसको हम लोग कोल्ड कैथोड डिस्प्ले और या निक्सी भी बोलते हैं। नेक्स्ट है आपका इलेक्ट्रोलुमिनेंस डिस्प्ले और नेक्स्ट है आपका लास्ट इनकैंडेसेंट डिस्प्ले। तो ये आपका डिफरेंट टाइप का डिस्प्ले है जो हम लोग यूज करते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन था, इसका सेकंड पार्ट क्या है क्वेश्चन का, कंपेयर LED एंड LCD, जो हम ऑलरेडी अभी देखे हैं LED और LCD में कंपैरिजन। तो इस तरह से आप इसका आंसर कर सकते हैं। Thank you for watching my video.